इस वीडियो में हम कोलाइड के बारे में पढ़ेंगे। क्या आपको याद है हमने विलयन के बारे में अध्ययन किया था और आपने पढ़ा था कि विलयन एक प्रकार का समांगी मिश्रण है। परंतु क्या ऐसा विलयन भी हो सकता है जो विषमांगी हो? आइए देखते हैं। इस तरह का एक विलयन होता है और इसे कोलाइडल विलयन या कोलाइड कहा जाता है। अब हम इसके बारे में और पढ़ेंगे। एक कोलाइड के कण पूरे विलयन में समान रूप से फैले हुए होते हैं। कणों के बहुत छोटे आकार होने के कारण निलंबन की तुलना में कोलाइडल मिश्रण देखने में समांगी प्रतीत होते हैं, लेकिन वास्तव में एक कोलाइडल विलयन एक विषमांगी मिश्रण है। उदाहरण के लिए दूध एक कोलाइडल विलयन है। आपको यह लगता होगा कि दूध तो एक समांगी मिश्रण है, लेकिन इसमें वसा, पानी और प्रोटीन के कण होते हैं जो इसमें निलंबित रहते हैं, परंतु खाली छोड़ने पर यह कण अलग होकर नीचे नहीं बैठते। जैसा कि आपने विलयन के संबंध में देखा था कि उसी प्रकार का कोलाइडल कणों के छोटे आकार के कारण हम उन्हें नग्न आँखों से नहीं देख सकते हैं, लेकिन ये कण प्रकाश की किरण को आसानी से बिखेर सकते हैं, जिससे हम प्रकाश का पथ दिखता है। किरण के प्रकाश के इस प्रकीर्णन को टिंडल प्रभाव कहा जाता है। टिंडल उस वैज्ञानिक का नाम था जिसने इस प्रभाव की खोज की थी। क्या आपने देखा है कि जब प्रकाश खिड़की या एक छोटे छेद के माध्यम से एक कमरे में प्रवेश करता है तो हमें प्रकाश का पथ दिखाई देता है? जैसा कि आप इस चित्र में देख सकते होंगे, इसे हम टिंडल प्रभाव कहते हैं और अंग्रेजी में टिंडल इफेक्ट। यह हवा में धूल और धुएँ के कणों द्वारा प्रकाश के बिखरने के कारण होता है। जब हम कोलाइड को खाली रख देते हैं तो इसके कण नीचे नहीं बैठते, यानी एक कोलाइड काफी स्थिर होता है। कोलाइड के कणों को निस्पंदन की प्रक्रिया से मिश्रण से अलग नहीं किया जा सकता है, लेकिन अपकेंद्रीकरण, मतलब इंग्लिश में जिसे हम सेंट्रीफ्यूगेशन कहते हैं, का प्रयोग कोलाइडल कणों को अलग करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। कोलाइड के गुणों को नोट कर लें। आगे बढ़ते हैं। आपने पढ़ा था कि विलयन के दो घटक होते हैं, विलेय और विलायक, और उसी तरह एक कोलाइडल विलयन के घटक परिक्षिप्त प्रावस्था, जिसे हम डिस्पर्स्ड फेज कहते हैं, और परिक्षेपण माध्यम, जिसे हम डिस्पर्शन माध्यम कहते हैं, होते हैं। जिस तरह एक विलयन में विलेय के कण होते हैं, उसी तरह एक कोलाइड में बिखरे हुए कण परिक्षिप्त प्रावस्था का निर्माण करते हैं।
और ठीक उसी तरह जैसे एक विलयन में विलायक होता है, वैसे ही जिस माध्यम में परिक्षिप्त प्रावस्था को निलंबित किया जाता है, उसे परिक्षेपण माध्यम के रूप में जाना जाता है। कोलाइड को परिक्षिप्त प्रावस्था और परिक्षेपण माध्यम की अवस्था मतलब ठोस, तरल या गैस के अनुसार वर्गीकृत किया जाता है। तो आइए इसे एक उदाहरण से समझते हैं। क्या आप जानते हैं गाड़ी से निकलने वाला धुआँ हमें नुकसान क्यों करता है? क्योंकि इसमें जहरीली गैसें होती हैं और छोटे-छोटे ठोस कण होते हैं जो हमारे फेफड़ों को नुकसान पहुंचाते हैं। तो गाड़ी से निकलने वाले धुएँ में गैस माध्यम में ठोस के कण बिखरे हुए होते हैं, अतः इसमें परिक्षिप्त प्रावस्था एक ठोस होगा और परिक्षेपण माध्यम एक गैस होगी। और इस तरह के कोलाइड विलयन को हम एरोसॉल कहते हैं। इस टेबल में सभी तरह के कोलाइड, उनके परिक्षिप्त प्रावस्था और परिक्षेपण माध्यम, प्रकार और उदाहरण के साथ दिए गए हैं। यह आपके एनसीईआरटी के पुस्तक में भी है, पर यहाँ पर भी आप ध्यान से देखें इसे। एक बार दोहरा लेते हैं कि हमने क्या-क्या पढ़ा। ये आपके सामने है, इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें।